हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है platelets. Platelets ब्लड का कंपोनेंट होता है जो ब्लड के सरफेस पे प्रेजेंट रहता है और जो platelets होते हैं उसके सेल्स में न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होते हैं, केवल डीएनए होता है। Platelets का मैन्युफैक्चर देखें, platelets बनता कहाँ है, तो platelets बनता है बोन मेरो में। एंड platelets का जो लाइफ स्पैन होता है वो कितने दिनों तक यानी कि जीवित रहता है, तो three to five days. And उसका जो ग्रेवयार्ड होता है, जो मृत स्थान होता है, वो नष्ट कहाँ पे होता है, तो वो होता है स्प्लीन में। जनरली platelets के बारे में देखें तो प्लेटलेट जो होता है वे राउंड, ओवरल और biconvex शेपेड का होता है। प्लेटलेट जो होता है उसका जो नॉर्मल वैल्यू जो होता है, नॉर्मल प्लेटलेट काउंट जो होता है वे टू से five lakhs per cubic M M. And function देखें platelets का, जो हमारे बॉडी में कौन सा रोल्स निभाते हैं, तो फर्स्ट फंक्शन होता है platelets का कि जब कट्स लग जाता है तो Tissue और सेल्स जो platelets जो होते हैं वे बॉडी के जो कट्स वाले सरफेस पे आते हैं और जो thromboplastin होता है वे ब्लड clotting के लिए मदद करता है। सेकंड में क्या होता है कि close valve of the blood vessels, blood vessels के वाल्व को क्लोज करता है और यह डिफेंस Mechanism का वर्क करता है अगेंस्ट bacteria. यह कंटेन रहता है histamine serotonin से और यह कंटेन रहता है एंटीजेनिक सब्सटेंस से। थ्रोम्बोसाइटोपेनिया एक ऐसा कंडीशन होता है जब platelets डिक्रीज हो जाता है। Platelets के डिफिशियंसी के बारे में देखें, डिसीज़ के बारे में देखें कि कौन-कौन से उसके डिफिशियंसी से होते हैं और इंक्रीज अधिकता से होते हैं, तो डिफिशियंसी से platelets के जो डिसीज़ होते हैं, जो अबनॉर्मल अबनॉर्मेलिटी होते हैं, वो होते हैं ब्लीडिंग, चिकनगुनिया और डेंगू ज्वर। और उसकी जो इंक्रीज जब platelets नॉर्मल वैल्यू से जब हाई हो जाता है, अधिक हो जाता है, तब उस कंडीशन में ब्लड clotting बढ़ जाता है और हार्ट अटैक जैसे प्रॉब्लम्स आते हैं। ब्लड clotting के बारे में देखें तो blood clotting is a defence mechanism of the body. It prevents loops of blood from the side injury. Blood clotting एक डिफेंस Mechanism होता है हमारे बॉडी का, जो कि इंजरी के द्वारा जो ब्लड की जो हानि होते हैं उसे रोकता है और ब्लड clotting करता है।
जो mechanism होता है ब्लड clotting का, ब्लड clotting होता कैसे है, तो क्या होता है कि जब हमारे बॉडी में कहीं पे कट लग जाता है, कट्स लगता है तो ब्लीडिंग होता है। ब्लीडिंग होगा तो क्या होगा कि जो platelets जो RBC हैं वे उस सर्कल पे आके स्टोरेज होंगे। स्टोर होंगे तो वेसोडाइलेशन के थ्रू जो ब्लड जो आउटर जो ब्लड जो बाहर निकल रहा होगा वो ब्लड को क्या करेंगे कि जो ब्लड clotting जो फैक्टर है वहाँ पे आएंगे। जो Tissue और platelets सबसे पहले सरफेस पे आएंगे और जो thromboplastin और जो कैल्शियम है वो एक ब्लड clotting फैक्टर है, वो एक्टिव होगा। एक्टिव होगा तो thromboplastin एक्टिव होकर prothrombin में कन्वर्ट हो जाएंगे, prothrombin thrombin में और thrombin fibrinogen, fibrinogen fibrin में और fibrin से फाइनली ब्लड क्लोट हो जाएगा। फैक्टर के बारे में देखें, ब्लड clotting फैक्टर कौन कौन से होते हैं जो ब्लड को क्लोट करते हैं, तो fibrinogen, prothrombin, thromboplastin, calcium, labile factor, existence factor, anti haemophilic factor, stable factor और क्रिस्टमस फैक्टर। नॉर्मली ड्यूरेशन देखें ब्लड clotting का कि कितने टाइम में यह क्लोट होता है, तो ये होता है फाइव टू फिफ्टीन मिनट्स में। और जब किसी व्यक्ति में डायबिटीज़ डिसीज़ है, जब किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ है तो क्या होता है उस कंडीशन में ब्लड का क्लोट जो ड्यूरेशन होता है वे थोड़ा सा बढ़ जाता है। ब्लड का क्लोट जल्दी नहीं होता है क्योंकि उस कंडीशन में जो ब्लड clotting जो फैक्टर है वो इनएक्टिव फॉर्म में रहते हैं, जल्दी एक्टिव नहीं हो पाते हैं। सो नॉर्मली ब्लड clotting जो नॉर्मल व्यक्ति होंगे उसमें जो ब्लड clotting का जो ड्यूरेशन होगा जो वो होगा फाइव टू फिफ्टीन मिनट्स।